Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, पुराने व भयंकर दांत खाज खुजली को जड़ से मिटाने का बहुत ही बढ़िया घरेलू उपाय आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही कम समय में और बहुत आसानी से आप इसे जड़ से समाप्त कर सकते हैं। आपको यहाँ लेना है पाउडर। आप वैसे किसी अच्छा एंटीसेप्टिक जो पाउडर होता है वो लें तो और भी अच्छा है, यदि नहीं है तो जो भी पाउडर का आप लोग इस्तेमाल करते हैं आप वो यहाँ पर ले सकते हैं। पाउडर हमारे दांत खाज खुजली में थोड़ा हमें जलन से राहत दिलाता है और साथ ही साथ हमें उस जगह पर ठंडक देता है, इसलिए यहाँ पर मैंने पाउडर का इस्तेमाल किया है। तो आपको यहाँ लेना है एक से दो चम्मच टेलकम पाउडर, कोई सा भी पाउडर आप ले सकते हैं। बाकी आपको कुछ स्पेशल पाउडर मिलता है तब तो बहुत अच्छा है, नहीं तो जो है वो ले सकते हैं आप। कई बार हमारे स्किन में जगह जगह पर छोटी छोटी फुंसियाँ हो जाती हैं, उनमें खुजली होती है और धीरे धीरे जब हम उनमें खुजली करते हैं तो उनमें पस भरना शुरू हो जाता है और वह खुजली तेज़ी से फैलने लगती है और धीरे धीरे दाद, खाज, खुजली का रूप ले लेती है। तो ये जो फंगल इन्फेक्शन है दोस्तों, ज़्यादातर उस जगह पर होता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा पसीना आता है, जो जगह हमारी चिपचिपी रहती है, जहाँ पर हवा कम लगती है, खासकर गर्मी के मौसम में ज़्यादा डर होता है। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच के करीब टेलकम पाउडर लिया है। कोई सा भी चेहरे में लगाने वाला जो आपका पाउडर है आप ले लें। नवरत्न तेल लिया है दोस्तों, बहुत सारी इसमें जड़ी बूटियाँ होती हैं, खासकर इसमें जो चीज़ें होती हैं ना, जो औषधियाँ होती हैं, औषधि वाले जड़ी बूटी होते हैं, ये फंगल इन्फेक्शन को जड़ से समाप्त करने के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। तो ये जो नवरत्न तेल है आपको यहाँ पर पूरा एक से दो चम्मच के करीब लेना है। यदि एक पाउच लिया है मैंने, छोटा वाला आप देख सकते हैं, कम पड़ेगा तो मैं एक पाउच इसमें और डालूंगी। पहले पाउडर में मिलाकर हम देख लेते हैं, हमारा जो पेस्ट है वह अच्छा थिक पेस्ट बनना चाहिए, हम लगा सकें ऐसा। और इसे डालने के बाद अभी आपको इसे मिक्स करना है। तो नवरत्न तेल में भी बहुत सी जड़ी बूटियां होती हैं जो हमारे फंगल इन्फेक्शन को ठीक करता है और साथ ही साथ हमारी उस जगह पर ठंडक देता है। बहुत ही बढ़िया आयुर्वेदिक तरीका आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों। इस नेचुरल रेमेडी को आप लोग ज़रूर ट्राई करें। और अगली चीज़ जो आपको यहाँ डालना है, विटामिन ई ऑयल का कैप्सूल, इवियन का कैप्सूल आपको किसी भी मेडिकल शॉप में आसानी से मिल जाएगा। एक कैप्सूल ज़रूर डालें। विटामिन ई ऑयल हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हमारे स्किन में किसी भी तरह का फंगल इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, उसे दूर करता है विटामिन ई ऑयल। तो एक कैप्सूल लेना है, इस तरह से मैंने कैंची से काट लिया, ये देखिए, और बस इसका ऑयल निकाल लें आप। तो विटामिन ई ऑयल भी है जो दांत खाज खुजली को बिल्कुल ही समाप्त कर देगा। और साथ ही साथ ये जो हम मलहम बना रहे हैं, ये क्रीम बना रहे हैं, उसे और भी ज़्यादा ये पावरफुल बनाएगा। इसके अलावा दोस्तों थोड़ा साफ़ सफाई का भी ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखें, क्योंकि ये चर्म रोग होने का मेन कारण है सफाई की कमी, बहुत ज़्यादा पसीना आना, उनमें खुजली होना और डेली कई लोग नहीं नहाते हैं, उससे भी खुजली फैलती जाती है। कई बार ठंड के मौसम में भी हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, सूखी हो जाती है और फिर हमें वहाँ पर बहुत खुजली चलती है और जब हम ज़्यादा खुजली करते हैं वहाँ निशान पड़ जाता है, खरोच लग जाती है और धीरे धीरे वहाँ पर जलन होती है और धीरे धीरे से वहाँ पर दाद बनने लग जाता है। तो और ये बहुत तेज़ी से फैलने वाला रोग है दोस्तों, इसलिए समय रहते ही आप इसका उपचार कर लें तो बेस्ट रहेगा, नहीं तो ज़्यादा फैल जाता है तो घर में और लोगों को होने का डर रहता है। इसके अलावा थोड़ा खट्टी चीज़ों से परहेज करें, जैसे खट्टा दही, खट्टे गोलगप्पे का पानी, इस तरह की चीज़ें कोशिश करें ना खाएं तो ज़्यादा अच्छा है खट्टी चीज़ें। और इस जगह पर साबुन नहीं लगाना है। तो ये देखिए ये इस तरह का पेस्ट बना है। तो थोड़ा सा यदि कम लग रहा है कि गाढ़ा है पेस्ट तो थोड़ा सा नवरत्न तेल और डालें। मैंने कुछ बूंदें इसमें मिलाई है और ये जो पेस्ट बना है दोस्तों, यकीन मानिए आपके फंगल इन्फेक्शन को बिल्कुल ठीक करेगा। विटामिन ई ऑयल हर तरह के घाव को भरता है, खरोच, निशान, मुहासे के निशान हो, हर तरह के दाग धब्बों को दूर करने में विटामिन ई ऑयल बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और ख़ासकर ये जो हमारी स्किन डिसीज़ है उसके लिए भी बहुत ही बेस्ट है। आपकी जो दांत खाज में खुजली हो रही है, जलन हो रही है, उसे शांत करेगा। और साथ ही साथ नवरत्न तेल में जो जड़ी बूटियां हैं दोस्तों, वह दांत खाज खुजली के कीटाणुओं को खत्म करने में बहुत ही लाभकारी है। साथ ही साथ दोस्तों ये जो चीज़ें हैं मैंने जो इसमें मिलाई है सभी चीज़ें, इसे इस क्रीम को अब आपको उस जगह पर लगाना है जहाँ पर फंगल इन्फेक्शन है। तो उस जगह को सबसे पहले आप गर्म पानी में एक कॉटन का कपड़ा डुबा लें और कॉटन का कपड़ा, कोई भी सूती कपड़ा, और उस जगह को पहले गर्म पानी से साफ़ करें। दोस्तों ठंडा पानी ना लगाएं, गर्म पानी से साफ़ करें ताकि इन्फेक्शन फैलना ना पाए। और उस जगह को फिर सुखा लें, पोंछने के बाद फिर आप इसे लगाएं। कम से कम आप इसे लगाकर आ, मतलब कुछ समय तो आप इसे ज़रूर रखें ताकि आपको इसका बेस्ट रिजल्ट मिल सके। ये देखिए, आप चाहें तो रात भर भी लगा कर रख सकते हैं, ऐसा नहीं है, पर आप ऐसा नहीं कि लगाए और धो दिए। किसी भी रेमेडी को वर्क करने में थोड़ा सा टाइम लगता है और आप देखेंगे एक बार के ही इस्तेमाल से आपको महसूस होगा, अरे वाह, हमारी जलन बहुत कुछ कम हो गई है। इतना अच्छा है दोस्तों, इतना फ़ायदेमंद है ये। विटामिन ई ऑयल इस घाव को तेज़ी से भरेगा। टेलकम पाउडर जो है दोस्तों, वहाँ का जो हमें इन्फेक्शन है और जलन जो हो रही है उसको जलन को शांत करेगा, आपको ठंडक पहुंचाएगा, आराम देगा। नवरत्न तेल में ऐसी जड़ी बूटियां हैं दोस्तों जो कि किसी भी तरह के फंगल इन्फेक्शन को ख़त्म करती हैं। तो इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। दो तीन दिन लगातार आप इसका प्रयोग करें दोस्तों। पहले दिन ही आपको अच्छा लगेगा कि अरे वाह, आज मुझे बहुत कम जलन हुई, बहुत ही मुझे आराम मिला है।
तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है और साथ ही साथ आप जो जिस जगह पर होता है, ज़्यादातर जहाँ पर पसीना आता है, बहुत चिपचिपी जगह होती है, ज़्यादातर कई लोगों को थाइस के आसपास हो जाता है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये बिल्कुल नेचुरल रेमेडी है, एक दिव्य औषधि भी आप इसे कह सकते हैं। ना आपको बार बार बाज़ार जाने की ज़रूरत है, ना डॉक्टर पास के जाने की ज़रूरत है। आप भले डॉक्टर का इलाज करा चुके हैं दोस्तों, पर एक बार इस रेमेडी को आप मेरे कहने से ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि क्या होता है दोस्तों, कई बार हम लोग खूब सारी दवाई लेते हैं, बाज़ार के महंगे महंगे ट्यूब लगाते हैं, परंतु तब तक हमें फ़ायदा होता है जब तक हम लगाते हैं, उसके बाद फिर वैसी होने लग जाता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और ये बहुत ईजी है, तो आप कर सकते हैं, मेरे कहने से ज़रूर करें दो से तीन दिन। इसके अलावा दोस्तों, जिसे भी इस तरह का चर्म रोग है, त्वचा संबंधित बीमारी है, उन्हें कड़वे नीम की पत्तियों को पानी में उबालकर उस पानी से स्नान ज़रूर करना चाहिए, ज़रूर नहाना चाहिए दोस्तों। तो कुछ ताज़ी ताज़ी यहाँ पर मैंने नीम की पत्तियाँ ली हैं। नीम का पेड़ तो जगह जगह लगा रहता है, शायद आपके घर के आसपास भी लगा होगा। और नीम के पेड़ के बारे में आप सबको पता है कि इसकी नीम के पेड़ की कितनी ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टी है, दिव्य औषधि प्रॉपर्टी का गुण है दोस्तों, औषधियों का भंडार है आप बोल सकते हैं। नीम की चाहे पत्तियों की बात करो, चाहे नीम की डंडियों की लकड़ियों की बात करें, चाहे नीम की दातून की बात करें या नीम की निम्बोली की बात करें, सभी कुछ बहुत उपयोगी है। कई बीमारियां, खासकर त्वचा की संबंधित जो बीमारियां होती हैं, उन्हें तो नीम की पत्तियां बहुत आसानी से दूर कर देती हैं। तो नीम की कुछ पत्तियों को पानी से धो लें, उसके बाद आपको क्या करना है, इन पत्तियों को पानी में उबाल कर छान कर जब आप लोग नहाते हैं ना दोस्तों, तो नहाने वाले पानी में नीम की पत्तियों का पानी ज़रूर मिलाएं। उस पानी से ज़रूर स्नान करें, जिन्हें इस तरह का पुराने से पुराना भी जो दांत खाज खुजली है दोस्तों, वह समाप्त हो जाएगा। तो थोड़ा सा अपना ध्यान रखें तो इस बीमारी को बहुत आसानी से हम लोग क्योर कर सकते हैं, कोई डर वाली चीज़ नहीं है। परंतु बीमारी ऐसी हो जाता है इन्फेक्शन, तो इसे दूर करने की कोशिश हमें ज़रूर करना चाहिए। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा, और इस होममेड रेमेडी को आप लोग ट्राई ज़रूर करें। हंड्रेड परसेंट आपको इसका रिजल्ट।